नमस्कार दोस्तों, एक और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया है। इस चुनाव नतीजों में YSR Congress Party की एक तरफा जीत होती हुई दिखाई दे रही है। वहीं भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। जी आपको बता दें, ये चुनाव बैलेट पेपर से हुआ है। बैलेट पेपर से हुए चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को इतना बड़ा झटका लगा है कि कई जगहों पर भारतीय जनता पार्टी का खाता तक नहीं खुल पाया है। YSR Congress Party ने जबरदस्त बढ़त बनाई हुई है, या यूं कहे कि एक तरफा जीत दर्ज करती हुई दिखाई दे रही है। जी आपको बता दें, आंध्र प्रदेश में नगर पालिका नगर निकाय के चुनाव हुए थे, जिसके नतीजे सामने आ रहे हैं। अब तक के नतीजों के मुताबिक YSR Congress Party ने जबरदस्त बढ़त बनाई है और भारतीय जनता पार्टी को एक किनारे कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, इस चुनाव में किस पार्टी को कहां से कितनी कितनी सीटें मिली हैं, आपको एक एक कर डिटेल से बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको क्या लगता है, हमारे देश में होने वाले सभी चुनाव क्या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बजाय बैलेट पेपर से करवाया जाना चाहिए, जैसे कि इस चुनाव में बैलेट पेपर का इस्तेमाल हुआ है, या फिर नहीं? हालांकि ऐसे चुनाव में अधिकतम बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, हाल ही में आंध्र प्रदेश में स्थानीय निकाय चुनाव हुए थे। आंध्र प्रदेश के 12 नगर निगम, छियासठ नगर पालिका और 9 नगर पंचायतों में चुनाव हुए थे, जिसके आज नतीजे सामने आ रहे हैं। अब तक के नतीजों के मुताबिक इस चुनाव परिणाम में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। YSR Congress Party ने सबका सुपड़ा साफ कर दिया है। हालांकि आपको बता दें, कई नगर पालिकाओं के नतीजे सामने आ गए हैं। सत्तर नगर पालिकाओं में से अब तक YSR Congress Party ने 19 नगर पालिकाओं में अपना कब्जा जमा लिया है। अब तक 12 नगर निगम और 75 नगर पालिका नगर पंचायत में किस पार्टी को बढ़त मिल रही है, कौन सी पार्टी सबसे आगे है, उसकी बात करें तो आपको बता दें, YSR Congress Party number one की पार्टी बनती हुई दिख रही है। अब तक के नतीजों के मुताबिक 12 नगर निगमों में से सभी 12 नगर निगमों में YSR Congress Party ने जबरदस्त बढ़त बनाई हुई है। वहीं यहां पर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से साफ होती हुई दिखाई दे रही है। भारतीय जनता पार्टी का नगर निगम में अब तक खाता नहीं खुल पाया है। वहीं जेएसपी का भी खाता नहीं खुल पाया है। टीडीपी भी नगर निगम में खाता नहीं खोल पाई है और अदर भी नगर निगम में खाता खोलने में कामयाब नहीं हो पा रही है। वहीं नगर पालिका नगर पंचायत की कुल 75 सीटों की बात करें तो इन 75 सीटों में से YSR Congress Party सड़सठ सीटों पर अकेले बढ़त बनाई हुई है। हालांकि 19 सीटों के नतीजे सामने आ गए हैं, जिस पर YSR Congress Party ने जीत दर्ज की है। वहीं आंध्र प्रदेश नगर पालिका नगर पंचायत की कुल 75 सीटों में से ना तो टीडीपी का खाता खुला है और ना ही भारतीय जनता पार्टी का यहां पर खाता खुल पाया है। जेएसपी और अदर भी पूरी तरह से साफ होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुल मिला के YSR Congress Party एक तरफा जीत हासिल करती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि कई सीटों के नतीजे अभी आने बाकी हैं, लेकिन जो रुझान सामने आए उसके मुताबिक YSR Congress Party अकेले नगर पंचायत की कुल 75 सीटों में से 71 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। वहीं नगर निगम की कुल 12 सीटों में से 12 सीटों पर YSR Congress Party बढ़त बनाई हुई है। आपको बता दें, प्रदेश की कुल 12 नगर निगम और 75 नगर पंचायत नगर पालिकाओं में कई वार्ड शामिल हैं। अगर वार्डों के हिसाब से बात करें तो ग्रेटर विशाखापट्टनम निगम की कुल अट्ठानबे सीटों में से अब तक दो के रुझान सामने आए, जिसमें YSR Congress Party एक सीट पर आगे चल रही है, वहीं अदर एक सीट पर आगे चल रही है। बाकी भारतीय जनता पार्टी, टीडीपी, जेएसपी इनका अब तक खाता तक नहीं खुल पाया है। वहीं विजयवाड़ा निगम की कुल चौसठ सीटों की बात करें तो यहाँ की चौसठ सीटों में से अब तक 22 के नतीजे यानी रुझान सामने आए, जिसमें वाईएसआरसीपी 18 सीटों पर आगे चल रही है, वहीं टीडीपी 4 सीटों पर आगे चल रही है। भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी और अदर का अब तक खाता नहीं खुल पाया है। एलुरु निगम की कुल 50 सीटों की बात करें तो अब तक 3 सीटों के रुझान सामने आए हैं। इसमें से YSR Congress Party सभी 3 सीटों पर आगे चल रही है। यहाँ पर टीडीपी, भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी और न ही अदर का खाता खुल पाया है। मछलीपट्टनम निगम की कुल 50 सीटों की बात करें तो अब तक 8 सीटों के रुझान सामने आए हैं, जिसमें YSR Congress Party अकेले सभी आठों सीटों पर आगे चल रही है। यहाँ भी टीडीपी, भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी का खाता तक नहीं खुल पाया है अभी तक। वहीं गुंटूर निगम की कुल सत्तावन सीटों की बात करें तो सभी सत्तावन सीटों के रुझान सामने आ गए हैं, जिसमें YSR Congress Party को 44 सीटों पर बढ़त मिल रही है, यानी 44 सीटों पर YSR Congress Party जीतती हुई दिख रही है। वहीं सत्तावन सीटों में से टीडीपी 9 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि BJP 2 सीट पर, जेएसपी का खाता नहीं खुल पाया है, वहीं अदर 2 सीट पर आगे चल रही है। ओंगोल निगम की कुल 50 सीटों की बात करें तो यहाँ भी 50 में से 41 सीटों पर YSR Congress Party आगे चल रही है, टीडीपी 6 सीटों पर आगे चल रही है और भारतीय जनता पार्टी एक सीट पर, अदर 2 सीट पर आगे चल रही है। वहीं तिरुपति निगम की कुल 50 सीटों की बात करें तो अब तक उनचास सीटों के नतीजे आए हैं, जिसमें YSR Congress Party 48 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, जबकि टीडीपी एक सीट पर बढ़त बनाई हुई है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी और अदर का अब तक खाता नहीं खुल पाया है, यानी सुपड़ा साफ ही हो गया है। वहीं चित्तूर निगम की कुल 50 सीटों में से YSR Congress Party 46 सीटों पर अकेले आगे चल रही है। वहीं तेलुगु देशम पार्टी तीन सीटों पर आगे चल रही है। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का और जेएसपी का सुपड़ा साफ हो गया है। अदर के खाते में एक सीट जाती हुई दिख रही है। वहीं कड़पा निगम की कुल 50 सीटों की बात करें तो अब तक 50 में से 38 सीटों के नतीजे सामने आए हैं, जिसमें YSR Congress Party अकेले सभी 38 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। यहाँ पर टीडीपी, भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी सहित अदर का सुपड़ा साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं कुरनूल निगम की कुल बावन सीटों की बात करें तो अब तक 48 सीटों के रुझान सामने आए हैं, जिसमें YSR Congress Party अकेले 41 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, जबकि टीडीपी पांच सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी और जेएसपी का सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अदर दो सीटों पर आगे चल रही है। अनंतपुर निगम की कुल 50 सीटों की बात करें तो अब तक 29 सीटों के नतीजे सामने आए हैं, जिसमें से YSR Congress Party अकेले 28 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, जबकि तेलुगु देशम पार्टी एक सीट पर आगे चल रही है। यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी और न ही अदर का अब तक खाता खुल पाया है। अंडाकी नगर पंचायत की कुल 20 सीटों की बात करें तो 19 सीटों के रुझान सामने आ चुके हैं, जिसमें YSR Congress Party अकेले 13 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, जबकि टीडीपी 6 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी और जेएसपी का सुपड़ा साफ हो गया है। अदोनी नगर पालिका की कुल 42 सीटों के रुझान सामने आ गए हैं, जिसमें YSR Congress Party 40 सीटों पर अकेले आगे चल रही है, जबकि टीडीपी एक सीट पर आगे चल रही है। वहीं भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी इन दोनों का सुपड़ा साफ हो गया है। अल्लागट्टा नगर निगम नगर पालिका की कुल 27 सीटों की बात करें तो वाईएसआरसीपी 22 सीटों पर अकेले आगे चल रही है, टीडीपी दो सीट पर और भारतीय जनता पार्टी दो सीट पर, अदर एक सीट पर आगे चल रहे हैं। अमलापुरम नगर पालिका की कुल 30 सीटों की बात करें तो अब तक 24 के रुझान सामने आए हैं, जिसमें YSR Congress Party 11 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि टीडीपी दो सीट पर, भारतीय जनता पार्टी पांच पर, जेएसपी पांच पर और अदर एक पर बढ़त बनाए हुए हैं। एतमाकुर नगर पालिका की कुल 24 सीटों के रुझान सामने आ गए, जिसमें YSR Congress Party 21 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि टीडीपी एक पर। भारतीय जनता पार्टी जेएसपी का सुपड़ा साफ हो गया है। अदर दो सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। अत्माकुर एन नगर पालिका की कुल तेईस सीटों की बात करें तो यहाँ की तेईस सीटों में से भारतीय जनता पार्टी सुपड़ा साफ हो गया है। वहीं YSR Congress Party अकेले 16 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, जबकि जेएसपी और टीडीपी का सुपड़ा साफ हो गया है। बैडवेल नगर पालिका की कुल 35 सीटों की बात करें तो यहाँ के 35 सीटों में से YSR Congress Party अकेले 18 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि टीडीपी एक सीट पर आगे चल रही है। भारतीय जनता पार्टी जेएसपी अदर का सुपड़ा साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। बोबिली नगर पालिका की कुल इकतीस सीटों में से एक सीट का रुझान सामने आया, जिसमें YSR Congress Party एक सीट पर आगे चल रही है, जबकि टीडीपी, BJP, जेएसपी और अदर का अब तक खाता नहीं खुल पाया है। चिलकलूरी पेट नगर पालिका की कुल अड़तीस सीटों की बात करें तो अड़तीस में से तेईस के रुझान सामने आए, जिसमें YSR Congress Party अकेले 19 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि टीडीपी चार सीटों पर आगे चल रही है। भारतीय जनता पार्टी जेएसपी और अदर का अब तक खाता तक नहीं खुल पाया है। चीमाकुर्ती नगर पंचायत की कुल 20 सीटों की बात करें तो YSR Congress Party अकेले 18 सीटों पर आगे चल रही है और टीडीपी दो सीटों पर आगे चल रही है, जबकि यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया है। चिराला नगर पालिका की कुल 33 सीटों में से छह के नतीजे सामने आए, जिसमें YSR Congress Party छह सीटों पर आगे चल रही है। बाकी BJP, टीडीपी, जेएसपी और अदर का अब तक खाता तक नहीं खुल पाया है। हालांकि अभी कई वार्डों के नतीजे सामने नहीं आए हैं, लेकिन म्युनिसिपल की 12 नगर पालिका और नगर पंचायत की कुल 75 सीटों में से YSR Congress Party number one की पार्टी बनी है। 12 में से 12 सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। वहीं नगर पंचायत और नगर पालिका की कुल 75 सीटों में से इकहत्तर सीटों पर बढ़त बनाई हुई है, जबकि टीडीपी का यहां पर खाता खुलता हुआ दिख रहा है। एक सीटों पर टीडीपी बढ़त बनाई हुई है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी, जेएसपी और अदर का सुपड़ा साफ हो गया है। कुछ ही देर में फाइनल नतीजे सामने आ जाएंगे। जैसे ही फाइनल नतीजे सामने आते हैं, वैसे ही हम आपके सामने फाइनल नतीजे लेकर आएंगे।